अस्सलाम वालेकुम। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा प्लांट ये खूबसूरत सा यूफोरबिया मिली, जिसे क्राउन ऑफ़ थॉर्न भी कहा जाता है। और ये एक succulent है, जिसे कैक्टस समझा जाता है, क्योंकि इसके ऊपर बड़े बड़े से कांटे होते हैं। आज मैं अपने इस प्लांट की cleaning और pruning कर रही थी, क्योंकि इसका ब्लूमिंग सीज़न इस टाइम उरूज पर है और इसमें छोटे छोटे से फ्लावर्स और बर्ड्स बनना स्टार्ट हो गई हैं। तो मज़ीद इसकी फ्लावरिंग को इन्हेंस करने के लिए मैं इसमें अच्छे से pruning कर रही हूँ, जो इसके लीव्स येलो होकर ड्राई हो रहे हैं, उनको मैं कट कर रही थी और रिमूव कर रही थी। लेकिन इसके लिए थोड़ी एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि इस पर बहुत बड़े बड़े से जो हैं वो कांटे लगे होते हैं। मेरे पास इसकी दो वैरायटीज़ हैं, जिनमें से एक ये वाइट फ्लावर्स वाला है और एक दूसरा जो आपने पहले देखा, बड़े पिंक फ्लावर्स वाला है। इनके लीव्स को इनकी बर्ड्स फॉर्मिंग के टाइम पर रिमूव करना इसलिए भी ज़रूरी होता है कि इनके लीव्स जो हैं वो झड़ने के बाद इनके ही कांटों के अंदर उलझ जाते हैं। मेरा ये प्लांट कम अज़ कम भी चार पाँच साल पुराना है और इसको मैंने इस पॉट में चार पाँच साल से इसी पॉट में रहने दिया है। मैं हर साल विंटर के ख़त्म होने पर और बहार के स्टार्ट पर, स्प्रिंग सीज़न के स्टार्ट पर मैं इसके लीव्स को इसी तरह से क्लीन करती हूँ, जिससे इसकी फ्लावरिंग जो है और खूबसूरती से और निखर कर सामने आती है। क्योंकि आप देख सकते हैं इस टाइम इस पर पुराने ड्राई हुए फ्लावर्स भी मौजूद हैं और इसको मैंने इस एक वेस्ट आप कह सकते हैं हांडी मटका सा कहते हैं, उसमें इसको ग्रो किया हुआ है। और मज़े की बात है इसमें ड्रेनेज होल भी मौजूद नहीं है और इसको मैंने अपने रूफ़टॉप पर ऐसे कॉर्नर में प्लेस किया हुआ है जहाँ पर आते जाते हुए इसके थॉर्न्स जो हैं यानी इसके कांटे किसी को लगे नहीं। और दूसरी ये है कि इसमें ज़्यादा पानी, क्योंकि मुझे रोज़ रोज़ ऐड नहीं करना होता, इसलिए मैं इसको एक कॉर्नर में प्लेस किया हुआ है। इसके लिए अगर आप अच्छी फ्लावरिंग चाहते हैं तो बड़ी अच्छी ब्राइट सनलाइट वाली, यानी बराह रास्त इस पर धूप पड़े, ऐसी जगह पर इसको प्लेस किया जाए। और दूसरी ये है कि पानी इसको कम ही दिया जाए तो बेहतर है। सर्दियों में तो अगर आप पूरा एक मंथ भी आप देख सकते हैं इसके जो लीव्स हैं उनको रिमूव करते हुए हाथ काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए हैं और कांटे भी चुभ रहे थे तो इस वजह से मैंने ये एक टूल ले लिया है जिससे जो इसके पत्ते काफ़ी ज़्यादा अंदर तक उलझे हुए हैं, उनको मैं रिमूव कर रही थी। विंटर सीज़न में अगर इसकी वाटरिंग आप एक मंथ तक भी ना करें, यानी एक महीने में एक दफ़ा भी पानी दिया जाए तो ये अच्छे से चल जाता है, लेकिन समर सीज़न में इसको वाटरिंग की ज़रूरत होती है। और आप कह सकते हैं काउ डंग कंपोस्ट या सिंपल कंपोस्ट जो है उसके लिए सीज़न में दो से तीन बार जो है वो काफ़ी होती है। और फ्लावरिंग को इंक्रीज़ करने के लिए जब भी मैं बनाना पील का fertilizer दूसरे plants में देती हूँ तो वो इसमें भी ऐड कर देती हूँ। I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपकी सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। अल्लाह हाफिज़।